और बिंदगों और दुआ कि अधिक जब अलेकूं आज मांजी के दस्तर खान में बहुत मज़ेदार। प्रेटो इस इसाल रहे हैं बहुत मज़ेदार। इसके लिए मैंने प्रेटो दिये थे। के वाइल कर लिया था नमक मेने 1.5 tablespoon black paper half tablespoon breadcrumb तीन tablespoon कॉण फ्लोर तीन tablespoon मैंने भर के लिये थे तीन की बजाए आप चार भी ले सकते ही नहीं भर के तीन टेय टेबल स्पूर कॉण फ्लोर लिया था अलो को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद मैंने एक बड़ा सारा पेड़ा ले लिया था बॉल की शेब में उसे अच्छी तरह आपने दबा के उसे बेल लेना है रोटी बना ले उसकी नीचे से आपने थोड़ा सा कॉन फ्लोर या मैदा कुछ भी आप नीचे लगा लें ताकि यह साथ चिपके नहीं थोड़ा सा उपर स्प्लेड कर दूंगी मैं हाथों की मदद से आपने मसल के ना तो बहुत बरी क्रोटी बना लिए ना बहुत ज्यादा मोटी मीडियम साइज में आपने रखना है इसे दूसरी साइड पे पलड़ ले ताकि आपस में चिपके नहीं थोड़ा सा उपर आपने मेजा की कॉन्फरोट डाल लेना है बेलने की मदद से उपर से मलाहिम कर ले ताकि खुल्दरा ना रह जाए मलाहिम हो जाए अच्छी तरह आपने कोई भी कटर लेना है या कोई ढखकर ले ले मीडियम साइज का ना तो बहुत छोटा ना बड़ा गोल से स्माइल बनाते जाएं आइसा आइसा मैंने सारे स्माइल बनाके एक प्लेट में रख लिये थे गौल शेम में आप सभी को स्माइल्स को कटिंग करते जाएं और अपनी प्लेट में रखते जाएं यह आप इसी तरह करने के बाद उपर से आलो की लैदा पर्थ जो हम ने रोटी बनाई थी वो उठा दें नीचे स्माइल दे जाएंगे अब एक किसी भी स्टिक की मदद से आप दो आँखे बनाते जाएं सभी स्माइल्स में सभी जो पीसिस से आलो के और चमच की मदद से चमच की मदद से आप स्माइल बनाते जाएं चमच छोटा लेने हैं टी स्पून वाला बड़े वाला नहीं लें मैंने कुछ गुलाई में क कर लिए थे आप स्टार्ट शेब भी एक ले सकते हैं और दोनों प्यारे लगते हैं और मैंने रखादिया था मीडियम फ्लेम पे भहत हाई फ्लेम नहीं करनी डीफ राइ हाम इन्हें करto जाएंगे, बहुत तेज फ्लेम नहीं रखें, मीडियम रखें और बहुत हलकी भी नहीं रखने, एक एक करके आप डालते जाएं और इन्हें फ्राइ करें, बहुत मज़ेदार स्माइल बनेंगे, प्रैटो स्माइल आपके, बच्चों के भी पसंदीदार चीज है ये, आज क बच्रफेस्